आप सब का नमस्कार मेरा नाम है आर्यान शरोड़ा मैं बस्ति उत्तर प्रदेश का निवासी हूँ कुछ समय आप लोग का लूँगा फिर इजाज़त की सबसे पहले वो डर नहीं अगर डर में ना हो कोई और गरीबी ये नहीं है कि घर ना हो गरीबी ये है घर में ना हो कोई एक हैसे आप लोग जोड़ेंगे कि मैंने तुम्हारी हर एक बात रखी थी पर तुमने मेरी हालत बरबाद रखी थी मैंने देखा तो जमी पे रखा था मेरा दिल बगल में देखा तो तुम्हारी उकात रखी थी एक ये है कि घिनोने गंदे जुर्म ना जहले कोई ना डरे रात में अकेले कोई मैं खिलोने मुफ्त में बाटूंगा किसी लड़की के जिस्म से ना खेले कोई एक ये प्यारी सी कि सुकू से जिन्दगी का गुजारा होता काश किसी कंधे का सहारा होता काश अच्छी बात ये है कि हम है उस शकस के इच्छा इतनी सी है वो भी हमारा होता काश और एक ऐसे मस्ती में फी कि इसमे में मैं को लगा कि English Word कभी Add किया थो कैसा लगेगा तो हजार गलती करने से तु मुझे को रोक पर मत नचा मुझे को उंगली की नोक पर मैं लिख रहा हूं इसलिए भी जिन्दगी के बारे कभी तो कोई हसे गा मेरे भी जोक पर कभी तो कोई हसेगा मैं कहुँ तो एक मतला और कुछ शेर कि दिल में भरोसा दिमाग में सबर आता है तभी तुम्हारी दुआओं में असर आता है कुछ पाने की खुशी की एक खराब बात है इसके साथ हमेशा खोने का डर आता है ना कल का यकी है ना कल पे भरोसा ना कल का यकी है ना कल पे भरोसा तभी तो बातों में अगर मगर आता है यकी मन्जिल है तुम्हारी और अक्सर रिष्टे की सड़क में शक्का घर आता है और इतने लोगों ने मुझे थोड़ा थोड़ा मारा है इतने लोगों ने मुझे थोड़ा थोड़ा मारा है एक खयाल है जो मुझे रात भर आता है कि अगर मैंने कल खुदखुशी कर ली तो देखता हूँ खून का इलजाम किसके सार आता है अब एक है ऐसे ही आजाद नजम अलब मैं कुछ कहूँगा नहीं कि तुम्हें उसके बारे में पता भी है वो हुसन का रुआव है और खता भी है वो फूल है जो बागों में नहीं खिलती वो लकीरों के जरीये नहीं मिलती आस्मा में देखती है बादल बना देती है जिसे देखती है पागल बना देती है मेरे महले का हर लड़का परबाद उससे हुआ है खूबसूरत हुसन जैसे शब्दों का इजाद उससे हुआ है दिल की हर धड़कन आखों पे भारी होती है वो इन रोजे सी आखों की इफ्तारी होती है किसी शायर का फितूर है वो नशा है पैमानों का उसकी खिड़की के नीचे महला बसता है दीवानों का वो हर चीज महक रही है जो उसने चुई है वो नजम है जो खुदा की लिखी होई है तारों में मशुहूर है वो तारों में मशुहूर है वो चांद का नूर है वो जमी उसके कदम चूमती है धरती उसके ही इर्द गिर्द घुनती है वो वफा के हक में दी हुई गवाही है उसे सपने में भी छूने की मना ही है वो मेरी अबादत की हरे किकाई में है सारी अफसराओ का हुसन उसकी परचाई में है लड़कों ने इतनी पी उसके नशे में सूखा में खाना पड़ गया इतना मांगा उसको खुदा को नीचे आना पड़ गया खुदा ने हाद जोड़ के बोला की माफी चाहूंगा मैं उसके जैसी दुबारा कभी नहीं बनाऊंगा मैं लड़कों ने बोला फिर हम मरी हुई उमीद बनके रहेंगे, इश्क नहीं कर पाएंगे तो मुरीद बनके रहेंगे। और बस एक आर्ट लाइन की कहानी फिर अपनी जगा, इसमें एक वर्ड है जाफी, जाफी का मतलब होता है आत्मा, कि बाप ने पीना शुरू कर दिया, घर से खुशियों की जाकी उतार दी, आया वो गुसे में घर पे, उसने इनसान की जाफी उतार दी, बेल्ट से मारा मा को पहले, बेल्ट से मारा मा को पहले, फिर बेहन पे शराब बाकी उतार दी, वो छोटा भाई रोता रहा लाचार था, कुछ कर नहीं सकता था, सोसने राखी उतार दी, और जॉन साब को देखके बस दो लाइन पढ़के जगा, कि मैंने कल से जीने की इसलिए भी ठान ली, मैंने कल से जीने की इसलिए भी ठान ली, कल जब ठूकने गया था, तो खून निकला था, बहुत बाद शुक्रिया, की इसलिए खून पुक्रिया, की इसलिए भी इसलिए, दोर के लाई нच्ड़के पारी, पारिखके बसान ली, ईसलिए खून जो ली, मैंने की इसलिए से अemuारोétait, तो खूने विर ये हूने की प το ग wallet, बहूने की टहने तो साया जाल मैंने का है, बहूने वहां मैंने की वा